हेलो स्टूडेंट्स, UPSC GUIDE में आपका स्वागत है। आज हम भारत की स्वतंत्रता की यात्रा में एक अविश्वसनीय रूप से महत्वपूर्ण अध्याय पर चर्चा करेंगे, Champaran Satyagraha. इस ऐतिहासिक घटना ने हमारी स्वतंत्रता की लड़ाई में एक महत्वपूर्ण मोड़ चिन्हित किया और यह महात्मा गांधी के नेतृत्व में पहला सत्याग्रह था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में एक ऐसा अध्याय है जो अहिंसक प्रतिरोध की शक्ति का प्रमाण है। ये 1917 के Champaran Satyagraha की कहानी है, जो महात्मा गांधी के नेतृत्व में पहला सत्याग्रह था। उत्तर पश्चिमी बिहार में स्थित चंपारण 18वीं शताब्दी के अंत में नील की खेती के लिए एक महत्वपूर्ण क्षेत्र था। 1850 तक नील प्रमुख फसल बन गई थी, लेकिन यह प्रणाली दमनकारी थी। तिनकठिया प्रणाली के तहत किसानों को अपनी जमीन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा नील की खेती के लिए देना पड़ता था और उन्हें अनुचित शुल्क और उत्पीड़न का सामना करना पड़ता था। किसान, जिन्हें रैयत के रूप में जाना जाता था, इस प्रणाली के तहत पीड़ित थे, जिसके कारण 1867 में और फिर 1907-8 में प्रदर्शन हुए। मूल कारण यह था कि उन्हें अपने श्रम के लिए बहुत कम पारिश्रमिक मिलता था और उन्हें कारखाने के कर्मचारियों के दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ता था। इसी पृष्ठभूमि में महात्मा गांधी, जो हाल ही में दक्षिण अफ्रीका में रंगभेद के खिलाफ एक सफल सत्याग्रह के बाद भारत लौटे थे, को 1916 में एक चिंतित कृषक राजकुमार शुक्ला द्वारा चंपारण आने के लिए आमंत्रित किया गया था। चंपारण के किसानों के दुहक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का ध्यान आकर्षित किया, जिसमें ब्रजकिशोर प्रसाद ने उनकी ओर से एक प्रस्ताव पेश किया। बाद में गांधी उनकी शिकायतों को दूर करने के लिए चंपारण जाने के लिए सहमत हो गए। गांधी चंपारण पहुँचे, लेकिन ब्रिटिश अधिकारियों ने प्रतिबंध लगा दिए। उन पर भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ अट्ठानवे के तहत आरोप लगाया गया, लेकिन लेफ्टिनेंट गवर्नर ने हस्तक्षेप किया। इस मामले में अपर्याप्त सबूत और संदिग्ध वैधता पाया। गांधी का दृढ़ संकल्प और सविनय अवज्ञा और सत्याग्रह के आदर्श प्रबल हुए। उन्हें जाँच समिति में नियुक्त किया गया, जिसने महत्वपूर्ण परिवर्तनों की सिफारिश की। समिति की सिफारिशों में तिनकठिया प्रणाली को समाप्त करना, नील की खेती के लिए स्वैच्छिक समझौतों को सुनिश्चित करना और अनुचित करों को समाप्त करना शामिल था। सरकार ने इनमें से अधिकांश सिफारिशों को स्वीकार कर लिया। Champaran Satyagraha ने भारत की स्वतंत्रता की लड़ाई में सविनय अवज्ञा के जन्म को चिन्हित किया। इसने परिवर्तनकारी आंदोलनों की श्रृंखला का मार्ग प्रशस्त किया और यह महात्मा गांधी के राष्ट्रपिता बनने की यात्रा में एक निर्णायक क्षण था।